दर्शकों, आपको पता है एक आदिवासी लड़के ने फिल्म फेयर अवार्ड जीता है। जी हाँ, गुरुवार 27 अप्रैल को अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड में, जिसको सलमान खान और आयुष्मान खुराना, मनीष पॉल जैसे बड़े-बड़े एक्टर होस्ट कर रहे थे, वहीं नागपुर के ankus gedam को इस साल का सर्वश्रेष्ठ डेब्यू अभिनेता अवार्ड दिया गया। खास बात यह है कि अंकुश ने फिल्म डॉक्टर जी के अभय मिश्र, गंगूबाई काठियावाड़ी के शांतनु महेश्वरी और भेड़िया फिल्म के पालिन कबाक जैसे अभिनेताओं को पीछे छोड़ के सर्वश्रेष्ठ डेब्यू अभिनेता का पुरस्कार जीता है। अब आपको बता दें कि ankus गेडाम ने नागपुर के एक फुटबॉल कोच पर बनी एक फिल्म थी झुंड, जिसमें ऐसे लड़के की भूमिका निभाई थी जो ड्रग्स और क्राइम की दुनिया से निकलकर फुटबॉल का शानदार खिलाड़ी बनता है। और इस फिल्म को प्रख्यात फिल्मकार nagraj manjule ने डायरेक्ट किया था। आपको बता दें कि इस फिल्म में अमिताभ बच्चन भी एक प्रमुख भूमिका में थे। आपको बता दें कि नागराज की ही एक मराठी फिल्म सैराट की हीरोइन रिंकू राजगुरु को भी अपनी पहली ही फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नेशनल फिल्म अवार्ड और फिल्म फेयर मराठी अवार्ड मिल चुका है। रिंकू राजगुरु भी शेड्यूल कास्ट से आती हैं। मतलब ये कि nagraj manjule हों या पा रंजीत, अजय अतुल हो या फिर विजय पाटिल, रिंकू राजगुरु हो या फिर ankus गेडाम, इन सभी में टैलेंट तो भरपूर है, जरूरत है सिर्फ एक मौके की। मौका या अवसर मिलते ही इस वर्ग के लोग अपना झंडा गाड़ देते हैं। लेकिन जिस व्यवस्था में द्रोणाचार्यों की भरमार हो, जहां प्रतिभाओं का रास्ता रोकने के सारे हथकंडे अपनाए जाते हों, वहां एक अवसर जुटा पाना भी बड़ा मुश्किल होता है। बाबा साहब भी दलित वर्ग की इस प्रतिभा और वर्ण व्यवस्था वाले समाज की हकीकत को जानते थे और इसीलिए उन्होंने दलितों, पिछड़ों के लिए अवसरों को आरक्षित करवाया था। लेकिन अब दूसरे तरीकों से इन अवसरों को खत्म करने की साजिशें भी की जा रही है। फिर भी जब भी मौका मिले इस वर्ग की प्रतिभाओं ने लोहा मनवाया है। अंकुश के लिए nagraj manjule ने फेसबुक पर लिखा, बधाई हो। आप भी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में व्यक्त कर सकते हैं। और दर्शकों, एक बात और, आप हमारे इन वीडियोस को अपने ओर से फॉरवर्ड करें और सभी को कहें कि subscribe करें, क्योंकि youtube जो है ना हमसे थोड़ा सा दूर हटकर चलता है। वो हमारे वीडियोस को न तो फॉरवर्ड करता है और न ही नोटिफिकेशंस इसके सब्सक्राइबर को भेजता है। तो थोड़ा हमसे नाराज रहता है youtube, क्योंकि हम लोग ऐसे विषयों को उठाते हैं। खैर, हम और आप अगर मेहनत करें तो ये बात बहुत दूर तक जा सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद।